हिमाचल प्रदेश में भूमि अधिग्रहण कानून 2013 लागू करने को लेकर सोमवार को सोलन शहर के मॉल रोड पर परवाणु सोलन शिमला फोरलेन सँघर्ष समिति के लोगों ने रैली निकालकर अपना रोष सरकार के प्रति व्यक्त किया है। फोरलेन सँघर्ष समिति का कहना है कि हिमाचल प्रदेश में भूमि अधिग्रहण 2013 कानून लागू किया जाए। नारों के माध्यम से समिति के सदस्यों ने मॉल रोड पर अपनी मांगों को सरकार के समक्ष रखने का प्रयास भी किया है।
इस मौके पर फोरलेन सँघर्ष समिति सोलन इकाई के अध्यक्ष जेसी शर्मा ने कहा कि भाजपा सरकार ने चुनाव के दौरान उन्हें आश्वासन दिया था कि उन्हें चार गुना मुआवजा दिया जाएगा, लेकिन अभी तक सरकार इस मुद्दे पर टाल मटोल कर रही है। उन्होंने कहा कि कुल्लू मंडी और अन्य जिलों में भी फोरलेन प्रभावित परिवार के लोग सीएम जयराम ठाकुर से मिल चुके हैं, लेकिन अभी तक इस बारे में बात नहीं की गई। उन्होंने कहा कि इसका खामियाजा सरकार को आगामी विधानसभा चुनाव में भुगतना पड़ेगा। उन्होंने आगे कहा कि चार गुना मुआवजा के साथ उनकी अन्य मांग ये भी है कि उनकी जो ज़मीन बची हुई है वो बेहद कीमती है, उसका वन टाइम सेटलमेंट करके एक मीटर सड़क से पीछे उन्हें घर बनाने की परमिशन बिना टीसीपी और नगर निगम की परमिशन दी जाए। उन्होंने कहा कि जिनके पास ज़मीन कम है उन्हें ज़मीन अलॉट करवाई जाए। वहीं कृषि कानून 2013 के तहत जो भी प्रावधान मुआवजे के तौर पर प्रभावित परिवारों को मिलने हैं उसे ध्यान में रखकर उन्हें मुआवजा दिया जाए। उन्होंने आगे कहा कि प्रदेश कार्यकारिणी की एक बैठक सरकार द्वारा अभी तक नहीं बुलाई गई है। वे फोरलेन प्रभावित परिवार मंच की ओर से मांग करते हैं कि सरकार जल्द से जल्द प्रभावित परिवार मंच की प्रदेश कार्यकारिणी की एक बैठक बुलाए, जिसमें इन सभी बातों को लेकर चर्चा की जा सके। बता दें कि हिमाचल प्रदेश में पिछले वर्षों से राष्ट्रीय उच्च मार्ग प्राधिकरण द्वारा विभिन्न अंतराल से अनेक फोरलेन सड़कें बनाई जा रही है, जिसमें मुख्यतः परवाणु, शिमला, किरतपुर, मनाली, मटौर, शिमला, पठानकोट, मंडी, पिंजौर, नालागढ़, हमीरपुर, कोटली, मंडी आदि मार्ग शामिल हैं। इन फोरलेन के अतिरिक्त लगभग तिरसठ नए राष्ट्रीय उच्च मार्ग बनाने हेतु परियोजनाओं के प्रारूप तैयार किए जा रहे हैं। रेलवे लाइन बिछाने के लिए भानुपल्ली से बिलासपुर, लेह एवं चंडीगढ़ बद्दी रेल लाइन के लिए भी भूमि अधिग्रहण की जा रही है तथा एयरपोर्ट निर्माण एवं विस्तार हेतु भी भूमि अधिग्रहण का प्रस्ताव है। इससे पूर्व पिछली सरकारों द्वारा बिजली निर्माण हेतु बांध, टावर लाइन बिछाने के लिए भी जमीन का अधिग्रहण किया गया है, आज भी किया जा रहा है।
31 अगस्त 2022 को प्रदेश कार्यकारिणी की हमारी वर्चुअल मीटिंग हुई थी। उसमें प्रदेश कार्यकारिणी ने निर्णय लिया था कि 5 से 12 तारीख तक पूरे प्रदेश में जहां जहां भी फोर लेन सड़कें बन रही है वहां वहां उस उस ज़िले में और उपमंडल लेवल पर हम जो है रैली निकालेंगे। आज हमको प्रदेश कार्यकारिणी ने कहा था कि सोलन परवाणु शिमला फोरलेन सँघर्ष समिति रैली निकालेगी, इसलिए हम आज यहाँ एकत्रित होकर हमने अपनी रैली, रोष रैली निकाली है। सरकार के खिलाफ हम इस रैली को निकाल रहे हैं। और सरकार ने या भाजपा ने जो अपने चुनाव घोषणा पत्र में वादा किया था कि भाई अगर हमारी सरकार आएगी तो हम फोरलेन प्रभावित परिवारों को चार गुना मुआवजा देंगे, लेकिन अभी साढ़े चार साल सरकार के हो गए हैं, अभी तक सरकार हमसे ना कोई वार्ता कर रही है। हमारी प्रदेश कार्यकारिणी से एक बार मीटिंग हुई है जिसमें कोई निर्णय नहीं निकला है। हम वो सरकार से अब यही मांग कर रहे हैं कि हमारी जो आपने हमसे वादा किया था, जो आपने हिमाचल की जनता से वादा किया था, फोरलेन प्रभावित परिवारों से वादा किया था, वो उस वादे को पूरा करे, हमारा पुनर्वास पुनर्स्थापना करे, चार गुना मुआवजा दे हमें, और जो जो भी प्रावधान दो कृषि कानून 2013 में रखे गए हैं वो प्रभावित परिवारों को मिले, ये हमारी मुख्य मांगे हैं। इसमें हम चुनाव में आने वाले समय में हम इस जो ये हमारा विरोध आज रैली है, इसको हम और उग्र प्रदर्शन करेंगे। हो सकता है हम अनशन पे बैठें, आमरण अनशन पे बैठें, ये प्रदेश कार्यकारिणी के साथ बैठक करके निर्णय लिया जाएगा।